हेलो दोस्तों, cbse बोर्ड term 1 का एग्जाम जो है आपके एमसीक्यू पैटर्न पे होने वाला है। तो इसमें इस बार बहुत ही ज़्यादा जरूरी है क्लास 10 के छात्रों के लिए और क्लास 12 के छात्रों के लिए कि वो अपनी तैयारियां जो है term 1 की जो तैयारी है एनसीईआरटी के साथ साथ जो है सैंपल पेपर को ज़रूर से ज़रूर हर एक बच्चे फॉलो करें, क्योंकि एनसीईआरटी के साथ साथ आपको सैंपल पेपर करना इसलिए और भी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है क्योंकि नया पैटर्न होने वाला है, पूरा पेपर आपका एमसीक्यू आने वाला है। तो इसमें आप लोग समझ सकते हैं एमसीक्यू क्वेश्चन पे जो है बच्चे अचानक सब्जेक्टिव से ऑब्जेक्टिव पे स्विच कर रहे हैं। तो ऐसे में आपको सैंपल पेपर करना बेहद ज़रूरी है, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस कर सके उतना सैंपल पेपर को आप प्रैक्टिस करिए। तो इसी को लेकर जो है आपकी इसी रिक्वायरमेंट को देखते हुए जो है क्लास 10 के छात्रों के लिए जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट सैंपल पेपर लेके आए हैं जो लेटेस्ट पैटर्न पे बेस है, यानी कि क्लास 10 के मैथ को लेकर जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट सैंपल पेपर जो cbse बोर्ड के लेटेस्ट पैटर्न पे जो term 1 का जो आपका पैटर्न होने वाला है उसी पैटर्न पे कंप्लीटली बेस्ड जो है आपका एक सैंपल पेपर लेके आ गए हैं। क्लास 10 का मैथ को लेकर मैथ बेसिक और मैथ स्टैंडर्ड दोनों ही छात्र जो है इस वीडियो को ध्यान से देख सकते हैं, क्योंकि दोनों ही छात्रों के लिए जो है पूरी तरीके से कंप्लीटली क्लास 10 का मैथ बेसिक एंड स्टैंडर्ड हर एक छात्रों के लिए जो है ये लेटेस्ट पैटर्न में बेस आपके लिए सैंपल पेपर होने वाला है। तो इस पूरी तरीके से कंप्लीटली सैंपल पेपर को आप लोग देख सकते हैं, ये पूरी तरीके से लेटेस्ट पैटर्न पे बेस्ड, जैसे कि मैं आपको बार बार कह रहा हूँ cbse बोर्ड के लेटेस्ट पैटर्न पे बेस्ड है। सेक्शन ए में आप लोग देख सकते हैं जहां आपको 20 क्वेश्चन मिले हैं और उसमें आपको 16 क्वेश्चन करने हैं। इसी तरीके से आपको term 1 में भी जो है 20 क्वेश्चन आपको सेक्शन ए में देखने को मिलेंगे, जिसमें आपको 16 करने होंगे। 4 क्वेश्चन जो है आपके सामने ऑप्शनल होंगे जिन्हें आप छोड़ सकते हैं, यानी जो क्वेश्चन आपको लगता है कि मुझे नहीं आता है उस क्वेश्चन को आप लोग छोड़ सकते हैं। ये cbse बोर्ड जो है इस बार सबसे बड़ा एडवांटेज जो है आपको term 1 में दे रहा है, ऑप्शनल ज़्यादा से ज़्यादा इस बार दिया गया है, यानी कि पहले भी आते थे लेकिन पहले इतना नहीं आता था जितना जो है इस बार cbse बोर्ड दे रहा है। एमसीक्यू में आपको बहुत ही सारे जो है आपको ऑप्शनल देखने को मिलेंगे, यानी कि जो क्वेश्चन आपको लगता है कि डाउट है, क्योंकि यहाँ पर क्या है term 1 का एग्जाम जो आपका होने वाला है एक ऑब्जेक्टिव पैटर्न पे होने वाला है। और पहले सब्जेक्टिव में क्या होता था कि 3 नंबर का कोई क्वेश्चन होता था तो बच्चे को पूरा क्वेश्चन नहीं आता था, तो अगर आधा भी करता था तो टीचर उसे 1.5 नंबर या 2 नंबर उसे देते थे। लेकिन इस बार जो है 1.5 आधा नंबर 1 नंबर की कोई गुंजाइश नहीं है, क्योंकि cbse बोर्ड का पैटर्न जो है एमसीक्यू वाला होने वाला है इस बार पेपर, यानी कि आपको एक क्वेश्चन के जो है चार, चार ऑप्शंस मिलेंगे, जिसमें अगर आप लोग ए सेलेक्ट करते हैं अगर वो सही हुआ तो आपको 1 नंबर मिलेगा, अगर वो गलत हुआ तो आपको 0 नंबर मिलेगा। ये आपको अच्छी तरीके से पता है एमसीक्यू में जो है आपको आधा नंबर की कोई गुंजाइश नहीं है। तो आप लोग जितना ज़्यादा प्रैक्टिस कर सकें उतना ज़्यादा आप लोग प्रैक्टिस करिए। पूरा सैंपल पेपर भी जो है मैं आपको साथ साथ दिखा रहा हूँ। यहाँ पे पूरी कंप्लीटली देखिए 20 नंबर का जो है आपको यहाँ पे 20 क्वेश्चन जो है आपको यहाँ पे देखने को मिले हैं, जिसमें 16 आपको क्वेश्चन अटेंड करने हैं। अगर आप लोग 20 करेंगे तो शुरुआत के जो है आपको 16 चेक किए जाएंगे और बाद के जो 4 हैं उसे चेक नहीं किया जाएगा। ये पूरी तरीके से और भी कई सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है।
8400400400, जी हाँ याद कर लीजिए नंबर, क्योंकि अब आपके हर एक डाउट का आंसर्स मिलने वाला है आपको सीधे व्हाट्सएप नंबर पे। चाहे मैथ का क्वेश्चन हो, फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, बायोलॉजी हो, आपके हर एक डाउट और क्वेश्चन का सॉल्यूशन मिलेगा आपको सीधे आपके व्हाट्सएप नंबर पे। बस आप अपने मोबाइल में 8400400400 मोबाइल नंबर को सेव कर लीजिए चैट ओपन कीजिए। फिर आपके चाहे किसी भी क्वेश्चन में डाउट हो, बस क्वेश्चन की photo kheecho, क्वेश्चन को crop karo, 5 second में आपको तुरंत Video Solution यहाँ पे मिलेगा। चाहे Class 6 टू 12 का क्वेश्चन हो, IIT-JEE mains and advance के क्वेश्चन हो, cbse बोर्ड के क्वेश्चन हो या State Boards के क्वेश्चन हो, तो आप अभी जाइए 84004000 पर अपने सवाल Whatsapp करिए और अपने सभी Doubt को आउट करिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में है।
तो मैं आपको जो है अलग वीडियो में बताऊंगा, लेकिन फिलहाल आप लोग देख लीजिए सेक्शन बी में बात करें तो यहाँ पे भी जो है आपको 20 क्वेश्चन हैं जिसमें आपको 16 क्वेश्चन करना है। आप पूरा क्वेश्चन जो है वन बाई वन करके देखते रहिए, हर एक क्वेश्चन को जो है आप अच्छी तरीके से कर लीजिए। हर एक क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। लेटेस्ट पैटर्न पे बेस्ड जो है मैं जैसे कि आपको बता रहा हूँ cbse बोर्ड का term 1 का जो लेटेस्ट पैटर्न है उसी पे जो है ये पूरी तरीके से लेटेस्ट पैटर्न पे बेस्ड आपका सैंपल पेपर होने वाला है। यहाँ पे आप लोग देखिएगा पूरी तरीके से जो है 40 क्वेश्चन हैं, यानी कि 20 क्वेश्चन स्टार्टिंग में थे जिसमें 16 करने थे, सेक्शन ए था, फिर अगले 20 क्वेश्चन जो है सेक्शन बी था जिसमें आपको 16 करने हैं। अब आपका आता है सेक्शन सी जिसमें आपके केस स्टडी के क्वेश्चन पूछे जाने हैं। इस बार आपको जैसे कि अच्छी तरीके से पता होगा क्लास 10 का जो आपका मैथ की बात करें तो मैथ में जो है इस बार आपके एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन आने वाले हैं, साथ ही साथ केस स्टडी के भी आपको क्वेश्चंस आने वाले हैं। तो ये सारे क्वेश्चंस को जो है आपको अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करनी है। तो केस स्टडी भी क्वेश्चंस आप लोग देख सकते हैं। केस स्टडी के क्वेश्चंस जो है आपको 10 क्वेश्चन दिए गए हैं जो हर एक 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 नंबर के क्वेश्चन है, जिसमें आपको 8 करना है, यानी टोटल 8 मार्क्स का जो है आपको केस स्टडी का वेटेज है। केस स्टडी के जो है यहाँ पे 2 क्वेश्चन हैं जिसमें हर एक क्वेश्चन में जो है आपके 5 क्वेश्चन हैं जिसमें आपको 4 का जवाब देना है। यहाँ पे आप लोग देख लीजिए केस स्टडी में जो है पहला क्वेश्चन जो है यहाँ पे 1 2 3 4 5 क्वेश्चन आपको यहाँ पे मिले। केस स्टडी 2 की बात करें तो केस स्टडी 2 में भी जो है इसके 5 क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो 5 में से आपको जो है 4 का आंसर देना है। इसमें आपको जो भी आता है शुरुआत के 4 आता है तो आप इसे दे दीजिए, फिर आप अपने हिसाब से जो है 4 क्वेश्चंस का जवाब दे सकते हैं। एक क्वेश्चन आपको छोड़ना होगा। अब यहाँ पे काफी बड़ा प्रॉब्लम है स्टूडेंट्स के साथ। स्टूडेंट्स कहेंगे कि अगर हमने पांचों कर दिया उसमें से अगर एक गलत हो गया तो क्या हमें पूरे पूरे नंबर मिलेंगे? तो ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला कि आपको 4 नंबर मिल जाएगा। कई सारे फैक्टर पे जो है आपके पूरा तरीके से पेपर डिपेंड करता है। तो मैं आपको जो है इसको लेकर एक ओ एम आर सीट पे ही आपको बता सकूंगा अच्छी तरीके से। तो उसको लेकर अगर आप लोग कहेंगे तो मैं एक पूरी कंप्लीटली डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा कि अगर स्टार्टिंग के यानी कि आपको 60 क्वेश्चन जो है पेपर में दिए गए हैं उसमें से आपके जो 40 क्वेश्चन करने हैं या 50 क्वेश्चन करने हैं, आप 60 क्वेश्चन कर देते हैं, उस केस में अगर आपके 50 सही चले जाते हैं और 10 गलत चल जाते हैं तो क्या ऐसे केस में मुझे पूरे तरीके से 40 में से 40 नंबर मिलेंगे? या 40 नंबर का क्वेश्चन है उसमें 50 क्वेश्चन आपके जो है पूरे पेपर में दिए गए हैं, आपने पचासों के पचासों टिक लगा दिए और 50 में से क्या हुआ आपके जब सारे क्वेश्चन चेक हुए तो उसमें 40 क्वेश्चन आपके सही निकले, 10 गलत निकले, तो क्या उस केस में आपको 40 में से 40 मिलेगा? तो ऐसा बिल्कुल नहीं मिलने वाला है। इसको लेकर जो है एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा, तभी आप जो है इसको अच्छी तरीके से समझ पाएंगे। कई सारे जो है पॉलिसीज है cbse बोर्ड को इस रिगार्डिंग, तो वो चीज़ जो है आपको समझना बेहद जरूरी है। अगर इसको लेकर भी जो है आप लोग नीचे कमेंट करेंगे तो मैं उसको लेकर एक डिटेल वीडियो बना दूंगा। तो फिलहाल जो है आप पूरी तरीके से सैंपल पेपर को देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट भी आप साथ साथ ले लीजिएगा अगर आपने नहीं लिया है तो, तो वीडियो को जो है आप पीछे करके फिर से जो है स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। पूरी क्वेश्चन जो है मैंने आपको ये वन बाई वन करके आपको प्रोवाइड कराई है। फ्रेंड्स फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। term 1 को लेकर जो है आप लोग अपनी तैयारी करते रहिए। कोई भी हेल्प हो तो नीचे कमेंट में जो पूछ सकते हैं और साथ ही साथ मुझे इंस्टाग्राम पे भी जो है मैसेज कर सकते हैं।
तभी इस वीडियो में इतना ही बच्चों, वहीं term 1 को लेकर जो है आगे भी हम लगातार अपडेट आपके लिए लाते रहते हैं, चाहे वो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो या cbse बोर्ड का कोई इंपॉर्टेंट एडवाइजरी हो, नोटिस हो, सर्कुलर हो, हर एक चीज़ जो है आपको यहाँ पे प्रोवाइड कराई जाती है। सैंपल पेपर आपको प्रोवाइड कराते हैं और साथ ही साथ जॉब से रिलेटेड वीडियो तो आपको मिलती रहती है, स्क्रीन पे भी वीडियो शो हो रहा होगा। तो ये सारी वीडियो जो है मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो का हर एक नोटिफिकेशन पहुंचे सबसे पहले आप तक। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।